हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं क्लास एट का मैथ एक्सरसाइज 3.1 हम स्टार्ट कर रहे हैं। हमने पिछले वीडियो में चैप्टर थ्री का बेसिक कॉन्सेप्ट पढ़ा था। चैप्टर थ्री हमारा ज्यामितीय आकृतियों की समझ, तो इसका बेसिक कॉन्सेप्ट हमने पढ़ लिया था। उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा एंड सारे वीडियोस प्लेलिस्ट में अवेलेबल होते हैं, तो आप वहां जाकर भी देख सकते हैं। एंड इस वीडियो के ऊपर आई बटन में भी मैंने इस चैप्टर के बेसिक कॉन्सेप्ट वाले वीडियो का लिंक दे दिया है, तो आप वहां जाकर भी देख सकते हैं। चलिए हम स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 3.1 से। एक्सरसाइज 3.1 का पहला क्वेश्चन है, सरल एवं बंद आकृति क्या होती है, उदाहरण देते हुए उनके प्रमुख गुणों को समझाइए। तो सरल एवं बंद आकृति के बारे में, खुली आकृति के बारे में हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था, बेसिक कॉन्सेप्ट वाले वीडियो में पढ़ा था। आप ये वीडियो देखने से पहले बेसिक कॉन्सेप्ट वाला वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा, तभी आपको ये चैप्टर अच्छी तरह से समझ में आएगा। तो चलिए हम इसका आंसर देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन का। क्वेश्चन नंबर वन का आंसर होगा, सरल एवं बंद आकृतियाँ वे होती हैं जो एक दूसरे को काटती नहीं हैं और साथ ही वे पूरी तरह से सभी तरफ से बंद होती है एवं सभी रेखाएं एक दूसरे से जुड़ी होती है। तो वैसे आकृति को हम सरल एवं बंद आकृति कहते हैं। जैसे कि इसका उदाहरण भी हमने यहाँ पे दिया है। देखिए उदाहरण में जैसे कि त्रिभुज है, ये कैसी आकृति है? सरल एवं बंद आकृति है। इस आकृति में कोई भी रेखा किसी को काट नहीं रही है और ये आकृति सभी तरफ से बंद है। तो ऐसी आकृति को हम सरल एवं बंद आकृति कहेंगे। तो उसी तरह से यहाँ पे आयत है, वृत्त है, तो ये सब सरल एवं बंद आकृति है। सेकेंड नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। सेकेंड नंबर में कह रहा है, निम्न आकृतियों में से पहचान करें कि कौन सी सरल है, कौन सी बंद है, वह सरल है, कौन सी खुली है, कौन सी उत्तल एवं कौन सी अवतल आकृति है। तो ये वाली आकृति जो है ये सरल, बंद एवं उत्तल आकृति है। कैसे हम पहचानेंगे कि ये उत्तल है? आप ये देख सकते हैं, ये वाला साइड, ये वाला कोना उभड़ा हुआ है, मतलब ऊपर की तरफ निकला हुआ है, तो इसीलिए ये कौन सी आकृति हो गई? उत्तल आकृति। ठीक है, और सरल एवं बंद आकृति के बारे में भी हमने पढ़ा अभी पिछले क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर वन में। ये कैसी आकृति है? सरल एवं बंद आकृति, क्योंकि इसमें कोई भी रेखा किसी को काट नहीं रही है और ये आकृति सभी तरफ से बंद है, तो इसीलिए कैसी आकृति है? सरल एवं बंद आकृति और उत्तल आकृति। ये वाली आकृति कैसी है? ये सरल एवं खुली आकृति है। आप देख सकते हैं ये आकृति सभी तरफ से बंद नहीं है, तो ये कैसी आकृति है? खुली आकृति एवं सरल आकृति। ये आकृति सरल नहीं है, ये कैसी है? ये खुली आकृति है और अवतल आकृति है।
ये वाली आकृति बंद आकृति है एवं अवतल आकृति है, ठीक है, क्योंकि आप देख सकते हैं ये वाला कोना धंसा हुआ है, तो इसीलिए ये वाली आकृति अवतल आकृति है और बंद आकृति है। इसको हमने यहाँ पे आंसर में लिखा है। सेकेंड नंबर देख के आप इस तरह से कॉपी में लिख सकते हैं। जब आपको एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन पूछा जाए तो आप इस तरह से इसको लिख सकते हैं। फर्स्ट नंबर में हमने लिखा है यह एक सरल बंद एवं उत्तल आकृति है, ठीक है। फर्स्ट नंबर का ये वाला हो गया, ये कैसी है, सरल बंद एवं उत्तल आकृति, ठीक है। और सेकेंड नंबर का ये वाला फिगर है, देख लीजिए, इसको हम यहाँ पे दे देते हैं number first, number second, number third and number four, ठीक है। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर, तो यहाँ पे हमने सबको लिखा है। सेकेंड नंबर में हम क्या लिखेंगे, यह एक सरल एवं खुली आकृति है। थर्ड नंबर में हम लिखेंगे यह सरल आकृति नहीं है, यह एक खुली अवतल आकृति है। फोर में क्या लिखेंगे, यह बंद एवं अवतल आकृति है, ठीक है। तो ये हो गया सेकेंड नंबर का आंसर। थर्ड नंबर में कह रहा है कि नीचे दिए गए बहुभुज का नाम लिखिए तथा उसके सभी संभावित विकर्ण खींचिए। सबसे पहले तो हमें ये बताना है कि ये आकृति कौन सी है, ये कैसा बहुभुज है। तो चलिए हम देखते हैं, इसके भुजाओं को गिनते हैं। एक, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। इसमें छः भुजाएं हैं, इसमें छः भुजा है तो इसलिए ये षष्ठभुज है, ठीक है। अब हमें ये बताना है कि इसमें विकर्ण कितने हैं, मतलब हम इसमें कितने विकर्ण खींच सकते हैं। तो इसमें हम टोटल नौ विकर्ण खींच सकते हैं। षष्ठभुज को हम इंग्लिश में हेक्सागोन भी कहते हैं, ठीक है। इसमें हम नौ विकर्ण खींच सकते हैं। सबसे पहले हम इस पॉइंट को इस पॉइंट से मिलाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ। तो टोटल हमने इसमें नौ विकर्ण खींचा है, ठीक है। षष्ठभुज में हम कितने विकर्ण खींच सकते हैं, नौ विकर्ण। तो आंसर में हम इसको कैसे लिखेंगे, हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है। थ्री नंबर दे के आप लिखेंगे षष्ठभुज। षष्ठभुज का इंग्लिश मीनिंग होता है हेक्सागोन, और इसमें हम कितने विकर्ण खींच सकते हैं, नौ विकर्ण, ठीक है। फोर नंबर में देखिए, फोर नंबर में दिया गया है नीचे के चित्र में कुछ कारें खड़ी है, बीच में चौकोर आकार का मैदान है। ये क्या है, चौकोर आकार का मैदान। बताइए कि कितनी कार बहुभुज मैदान के अभ्यंतर भाग में है, कितनी बहिर्भाग में है।
तो ये बहुत ही आसान सा सवाल है, इसमें सिर्फ ये बताना है कि कितनी कार अंदर है और कितनी कार बाहर है, ठीक है। अभ्यंतर भाग का मतलब होता है अंदर का भाग, बहिर्भाग का मतलब होता है बाहर का भाग। हमें ये बताना है कि इस चतुर्भुज के अंदर कितनी कारें हैं और इस चतुर्भुज के बाहर कितनी कारें हैं। तो चतुर्भुज के अंदर कितनी कारें हैं? पाँच कारें, और चतुर्भुज के बाहर तीन कारें हैं, दो इधर और एक इधर, टोटल तीन। तो इसको हमने लिखा है, देखिए फोर नंबर देके हमने यहाँ पे लिखा है, पांच कार अभ्यंतर भाग में है, तीन कार बहिर्भाग में है, ठीक है। फाइव नंबर में देखिए, फाइव नंबर में दिया गया है, नीचे के दो कॉलम में से एक में बहुभुज का नाम तथा दूसरे में उसके अंतःकोणों के भुजाओं की मापों का योग दिया गया है। बहुभुज के नाम को उनके अंतःकोणों के मापों के योग से मिलान कीजिए। देखिए त्रिभुज, पंचभुज, सप्तभुज, नवभुज, षष्ठभुज। बहुभुज के अंतःकोणों का योग निकालने के लिए हमने सीखा था, उसका सूत्र क्या था? Two into N minus two into ninety. किसी भी बहुभुज का जब हमें अंतःकोणों का योग निकालना हो तो हम इसी फॉर्मूला का यूज करते हैं, चाहे वो त्रिभुज हो, पंचभुज हो, सप्तभुज हो, नवभुज हो या षष्ठभुज हो। किसी भी बहुभुज का अंतःकोणों का योग अगर हमें निकालना हो तो हम हमेशा उसी फॉर्मूला का यूज करेंगे। तो हमने यहाँ पे इसको डिटेल में बनाया है। वैसे इसमें हमें सिर्फ मिलान करना था। जिन बच्चों को समझने में परेशानी होगी तो उन बच्चों के लिए मैंने यहाँ पे बना दिया है ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। देखिए त्रिभुज का अंतःकोण हमें निकालना हो तो हम कैसे निकालेंगे? सूत्र हमारा ये है, सूत्र को हमेशा याद रखना है। ये हमारा क्या है? सूत्र यानी फॉर्मूला, ठीक है। इस फॉर्मूले को हमेशा याद रखना है। इसी फॉर्मूले पे हम किसी भी बहुभुज के अंतःकोणों का योग निकाल सकते हैं। त्रिभुज के अंतःकोणों का योग निकालना हो तो एन के जगह पे हम सिर्फ भुजाओं की संख्या दे देंगे। त्रिभुज में कितनी भुजाएं होती है? तीन भुजाएं। त्रिभुज में तीन भुजाएं होती है, ठीक है। पंचभुज में पांच भुजाएं होती है, सप्तभुज में सात भुजाएं होती है, नवभुज में नौ भुजाएं होती है, षष्ठभुज में छः भुजाएं होती है। तो हमने यहाँ पे एन के जगह पे क्या दे दिया है? सिर्फ भुजाओं की संख्या देख लीजिए, two into N minus two. N के जगह पे हमने क्या दिया? तीन। भुजाओं की संख्या कितनी है? त्रिभुज में भुजाओं की संख्या तीन है तो हमने तीन दे दिया। Two into three minus two into ninety, दो का दो हो गया, तीन में से दो जाएगा एक और ये नब्बे। इंटू का मतलब क्या होता है? गुना। दो गुना एक, दो गुना एक गुना नब्बे करेंगे तो कितना हो जाएगा? एक सौ अस्सी डिग्री। तो इसको हम त्रिभुज को कैसे मिला देंगे?
इससे यहाँ पे है 180, तो इसके नीचे हम लिख देते हैं 180 डिग्री, ठीक है। त्रिभुज के अंतःकोणों का योग हो गया 180 डिग्री। पंचभुज का देखते हैं। पंचभुज एन की जगह पे हमने लिखा है भुजाओं की संख्या, पंचभुज में भुजाओं की संख्या है पाँच, तो हमने यहाँ पे पाँच लिखा है। पाँच में से दो जाएगा तो तीन होगा और गुना नब्बे, दो गुना तीन गुना नब्बे कितना हो गया पाँच सौ चालीस डिग्री। तो पंचभुज के अंतःकोणों का योग हो गया पाँच सौ चालीस डिग्री। तो यहाँ पर हम लिखेंगे इसके नीचे, पंचभुज के नीचे लिख देंगे पाँच सौ चालीस डिग्री। त्रिभुज का हो जाएगा एक सौ अस्सी डिग्री, पंचभुज का हो जाएगा पाँच सौ चालीस डिग्री। सप्तभुज का देखते हैं, सप्तभुज का, सप्तभुज two into seven minus two into ninety. सप्तभुज में भुजाओं की संख्या सात है, इसीलिए हमने दिया है यहाँ पे एन की जगह पे सात। तो दो गुना पाँच, सात में दो जाएगा पाँच हो जाएगा, दो गुना पाँच गुना नब्बे कितना हो गया नौ सौ, नौ सौ डिग्री। तो सप्तभुज के नीचे हम लिखेंगे नौ सौ डिग्री। अब देखिए नवभुज का, नवभुज two into nine minus two into ninety, तो नवभुज में भुजाओं की संख्या है नौ, तो दो गुना सात, नौ में से दो जाएगा, नौ में से दो गया तो सात हो गया, तो दो गुना सात गुना नब्बे, तो कितना हो गया बारह सौ साठ डिग्री, यानी एक हज़ार दो सौ साठ डिग्री। तो यहाँ पर हम लिखेंगे नवभुज के नीचे एक हज़ार दो सौ साठ डिग्री। नवभुज के अंतःकोणों का योग हो गया बारह सौ साठ डिग्री। षष्ठभुज है, षष्ठभुज का देखिए, षष्ठभुज में भुजाओं की संख्या छः है, तो two into six minus two into ninety, छः में से दो जाएगा चार हो जाएगा, दो गुना चार गुना नब्बे, दो गुना चार, दो गुना चार आठ और आठ गुना नब्बे कितना हो जाएगा सात सौ बीस डिग्री। षष्ठभुज के अंतःकोणों का योग हो जाएगा सात सौ बीस डिग्री। इसको हमें क्या करना था, मिलान करना था, लेकिन हमने मिलाने की जगह पे यहाँ पे नीचे में लिख दिया है। आप चाहें तो इसको मिलान भी कर सकते हैं। देखिए त्रिभुज को इससे मिला देंगे एक सौ अस्सी डिग्री से, पंचभुज को मिला देंगे पाँच सौ चालीस डिग्री से, ठीक है, और सप्तभुज को मिला देंगे, सप्तभुज को मिला देंगे नौ सौ डिग्री से, नवभुज को मिला देंगे बारह सौ साठ डिग्री से और षष्ठभुज को मिला देंगे सात सौ बीस डिग्री से। तो इसी तरह से हमें क्या करना था, मिलान करना था, ठीक है। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा।
सिक्स नंबर में कह रहा है एक बहुभुज के अंतःकोणों के मापों का योग 540 डिग्री है, उसमें कितनी भुजाएं हैं बताइए। चलिए इसको बनाते हैं। तो इस क्वेश्चन में कह रहा है कि भुजा निकालने के लिए किसी भी बहुभुज का अंतःकोणों के मापों का योग दिया गया 540 डिग्री, लेकिन इसमें ये पता नहीं है कि वो कौन सा बहुभुज है, मतलब कि वो त्रिभुज है कि चतुर्भुज है कि पंचभुज है या फिर षष्ठभुज है। तो हमें भुजाओं की संख्या निकालनी है, मतलब ये बताना है कि वो कैसा बहुभुज है। तो हम लिखेंगे यहाँ पे बहुभुज के अंतःकोणों का योग 540 डिग्री। तो बहुभुज के अंतःकोणों का योग का सूत्र क्या होता है, two into n minus two into ninety और ये बराबर पाँच सौ चालीस देंगे। टू को एन से गुना कर देंगे, टू को टू से गुना कर देंगे, टू को एन से गुना करेंगे टू एन हो जाएगा, ठीक है। टू को टू से गुना करेंगे टू होगा, सॉरी फोर होगा, टू इंटू टू फोर होगा, बराबर पाँच सौ चालीस बराबर पाँच सौ चालीस। ये नब्बे बराबर के इस साइड, बराबर के इस साइड ये गुना में है, तो इस साइड जब इसको ले जाएंगे तो ये भाग में बन जाएगा, तो पाँच सौ चालीस बटे क्या हो जाएगा नब्बे। तो ये जीरो और जीरो कट गया, नौ से इस चौवन को कटा देंगे छः हो जाएगा, तो टोटल हो गया कितना two n minus four equal to six. तो एन का वैल्यू निकालना है तो लिखेंगे एन इक्वल टू, एन का वैल्यू निकालना है तो ये छः यहीं पे रह जाएगा, बराबर के इस साइड है इसी साइड रह जाएगा, और ये माइनस फोर जो है माइनस में है, बराबर के इस साइड आएगा तो ये प्लस में बन जाएगा, तो सिक्स प्लस फोर हो जाएगा, और ये दो बराबर के इस साइड गुना में है तो जब बराबर के इस साइड ले जाएंगे तो ये क्या बन जाएगा, भाग बन जाएगा। छः जोड़ चार बटा दो हो जाएगा, एन बराबर छः चार दस हो जाएगा और नीचे दो, दो पंचे दस, तो एन बराबर पाँच, पाँच हो गया, यानी कि भुजाओं की संख्या कितनी है पाँच। तो पांच भुजाओं वाली आकृति क्या कहलाती है, पंचभुज। तो हम क्या लिखेंगे आंसर में, पंचभुज। तो यही हमारा आंसर हो गया सिक्स नंबर का, ठीक है। यही चीज़ हमें इसमें निकालना था कि वो बहुभुज कैसा है, तो ये पंचभुज है। पंचभुज के अंतःकोणों का योग ही 540 डिग्री होता है।
चलिए इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन बनाते हैं। तो इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन। एक समबहुभुज की आठ भुजाएं हैं, उसके प्रत्येक बाह्य कोण की माप ज्ञात कीजिए। बाह्य कोण का मतलब होता है बाहर का कोण, प्रत्येक अंतः कोण कितने माप का होगा, मतलब इसमें बाह्य कोण और अंतः कोण दोनों पूछ रहा है, बाहर का कोण और अंदर का कोण। तो हम लिखेंगे सम बहुभुज की भुजाओं की संख्या कितनी है, आठ। ये क्वेश्चन में ही दिया गया है, आप देख सकते हैं एक समबहुभुज की आठ भुजाएं हैं, तो समबहुभुज की भुजाओं की संख्या कितनी है, आठ है। हमें निकालना क्या है, बाह्य कोणों की माप। तो हम लिखेंगे बहुभुज के बाह्य कोणों का योग 360 डिग्री। ये सारा चीज़ हमने बेसिक कॉन्सेप्ट वाले वीडियो में पढ़ा था। किसी भी बहुभुज के बाह्य कोणों का योग हमेशा 360 डिग्री होता है, चाहे वो त्रिभुज हो, चतुर्भुज हो, पंचभुज हो या कोई भी बहुभुज हो, ठीक है। किसी भी बहुभुज के बाह्य कोणों का योग 360 डिग्री होता है। तो इसके बाद हम लिखेंगे, इसमें पूछ रहा है कि प्रत्येक बाह्य कोणों की माप ज्ञात कीजिए। प्रत्येक बाह्य कोण मतलब आठ बहुभुज है, मतलब आठ भुजाएं हैं, तो पूरे बाह्य कोणों का योग हमें नहीं बताना है, हमें इसे बताना है हर एक यानी कि प्रत्येक बाह्य कोणों की माप। तो हम लिखेंगे अतः प्रत्येक बाह्य कोण तीन सौ साठ बटा आठ, तीन सौ साठ बटा आठ करेंगे तो प्रत्येक बाह्य कोण निकल जाएगा। तो डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा पैंतालीस, पैंतालीस डिग्री। ये हो गया हमारा पहला आंसर, ठीक है, ये हमारा पहला आंसर हो गया। प्रत्येक बाह्य कोणों की माप कितना है, पैंतालीस डिग्री। अब हमें निकालना है प्रत्येक अंतः कोण कितने माप का होगा, अंतः कोण का माप निकालना है। तो कुल अंतः कोणों का योग बराबर क्या सूत्र होता है, टू इंटू, सॉरी यहाँ पे टू देंगे, two into N minus two into ninety. ये कुल अंतः कोणों का योग होता है, कुल अंतः कोणों का योग का फॉर्मूला होता है।
तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, टू इंटू एन के जगह पे हम आठ देंगे क्योंकि समबहुभुज की आठ भुजाएं हैं यहाँ पे दिया गया है। तो एन की जगह पे आठ देंगे, आठ माइनस दो गुना नब्बे, तो दो का दो लिखेंगे, गुना लिखेंगे, आठ में से दो जाएगा छः होगा, गुना नब्बे, तो टोटल आ जाएगा दस सौ अस्सी, एक हज़ार अस्सी। अब यहाँ पे पूछ रहा है कि प्रत्येक अंतःकोण कितने माप का होगा। जैसे कि हमने यहाँ पे निकाला कि प्रत्येक बाह्य कोणों की माप, तो उसी तरह से हमें निकालना है प्रत्येक अंतः कोणों की माप। हम लिखेंगे इसलिए प्रत्येक अंतःकोण एक हज़ार अस्सी बटा आठ, तो इसको डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा एक सौ पैंतीस। तो एक सौ पैंतीस डिग्री प्रत्येक अंतःकोण कितने डिग्री का है, एक सौ पैंतीस डिग्री का। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन का सेकेंड नंबर का आंसर। मतलब इसमें दो क्वेश्चन था, एक बाह्य कोण पूछ रहा था, इसमें पहले में बाह्य कोण पूछ रहा था और दूसरे में अंतः कोण पूछ रहा था। तो हमने दोनों क्वेश्चन बनाया। बाह्य कोण कितना हो गया पैंतालीस डिग्री और अंतः कोण हो गया एक सौ पैंतीस डिग्री, ठीक है, एक सौ पैंतीस डिग्री। सो फ्रेंड्स, हमने एक्सरसाइज 3.1 कंप्लीट कर लिया है। आई होप वीडियो हेल्पफुल रही होगी। वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिए।